अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं Ghee Roast Mutton Sukka, वो भी बहुत आसान तरीके से। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस सब्सक्राइब के बटन पर दबाएं, मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। बेल के बटन को दबाएं जिससे मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। mutton sukka बनाने के लिए हमने 250 ग्राम मटन लिया है, one fourth teaspoon turmeric powder, one fourth teaspoon salt. इधर कुकर में मैंने हाफ कप पानी डाला है। अब इसमें हल्दी डाल दी, नमक डाल दिया और मटन डाल दिया। अब इसको हम कुकर की सीटी लगा देंगे जिससे मटन गल जाए। एक सीटी के बाद पंद्रह मिनट मीडियम हीट पर रखें तो आपका मटन बिल्कुल सही से सूख जाएगा। इसमें वन टीस्पून ऑयल भी डाल दें, पूरी तरह से मटन गल जाए। अब mutton sukka का मसाला बनाने के लिए हमने ये मसाला तैयार करना है, जिसके लिए हमने सौंफ लिए आधा चम्मच, एक चम्मच साबुत धनिया, वन फोर्थ टीस्पून ज़ीरा, तीन हरी इलायची, eight to ten black peppercorn काली मिर्च आठ से दस, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा और छः साबुत लाल मिर्च को रोस्ट कर कर मिक्सी में पीस लेंगे। इसका मसाला बना लेंगे। इधर हमने एक तवे पे एक टेबलस्पून घी ले लिया। इसमें हम शैलेट्स प्याज आती वो यूज़ करेंगे। शैलोट बहुत छोटी छोटी लाल प्याज होती वो दो काट ली हमने, वो बहुत जल्दी घुल जाती हैं। तीन हरी मिर्चें बीच में से कटी हुई, एक चम्मच बड़ा स्प्रिंग ऑनियन, हरा प्याज, एक करी पत्ते की टहनी, एक इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ, एक हल धनिए का बंच और यहाँ लहसुन को मैंने क्रश करा पानी के साथ, बारीक नहीं पीसा है। घी को गरम कर लें। जब घी गरम हो जाए तो हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ सौते करना है। इस प्याज का टेस्ट भी अच्छा होता है और ये बहुत अच्छे से जल्दी से घुल मिल जाती है सब्ज़ी से। इसमें हमने करी पत्ता डाल दिया है।
ये हमारा मटन पूरा गल गया। हमने एक कप पानी डाला था। देखिए बस ये एक बड़ा चम्मच पानी है, इसको हम भूनते टाइम यूज़ कर लेंगे। प्याज लाइट सौते हुई तो अब हम इसमें क्रश किया हुआ गार्लिक पानी के साथ थोड़ा सा डालेंगे। ये अदरक जूलियंस काटे हैं, इनको डाल देंगे। हरा धनिया, हरी मिर्ची और हरा प्याज बाद में यूज़ होगा। ये मटन गला हुआ है, अब हमने इसमें मटन को डालकर थोड़ी देर फ्राई करना है ताकि मटन अच्छे से फ्राई हो जाए थोड़ा। फिर जो हमने मसाला पीस के रखा था वो मसाला अब हम इसमें ऐड कर देंगे और ज़रा सा जो मटन का पानी था वही डालकर भून लेंगे हम। इसको पाँच से दस मिनट भूनना है मीडियम हीट पर। जैसे ज़रूरत पड़ती जाए थोड़ा पानी डालकर भूनते जाएं। अच्छी तरह से ये भुन जाए, लहसुन अदरक की कचान निकल जाए और मसाले में भी सारा चिकन मटन लग जाए। इसमें मसाले को भूनना अच्छा पड़ता है क्योंकि अब हमें इसे कोई सीटी नहीं लगानी है। इसी भूनने में ही इसकी सारी कचान निकल जाए और तेल ऊपर आ जाए, इतना हमें भूनना है। ये देखिए भूनकर तेल ऊपर आ गया। अब ये पूरी तरह से भुन गया है। हमारा तेल निकलना बाहर मसाले से, इसका मतलब है हमारा मसाला तैयार है। अब हम इसमें कटा हुआ हरा धनिया, कटी हुई हरी मिर्च बीच में से और एक चम्मच स्प्रिंग ऑनियन यानी हरा प्याज डालकर इसको दो तीन मिनट सौते करेंगे। हमारा mutton sukka ghee roast वाला तैयार है। फ्लेम ऑफ करके अब इसको सर्व कर दें। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा है तो सब्सक्राइब करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thanks for watching.